Hey guys, welcome to my channel करंत्री वेलोसिटी So बाकी हानमा पिकल आर्क के पार्ट टू में हमने देखा था कि किस तरह से पिकल काफी दिनों से कुछ भी खाना नहीं खा रहा वो सिर्फ उस पर हमला करने वाले जानवरों को ही खाता है जिसकी बज़े से पिकल के लिए खाना अरेंज करने के लिए काफी यदा मुश्कले आ रही होती है इसलिए रेच्चू पिकल का खाना बनने के लिए तयार हो गया होता है जिससे रेच्चू को पिकल से फाइट करने का मौका भी मिल जाता है इसलिए बागी हानमा पिकल आर्क के इस पार्ट में हम देखेंगे रेच्चुकायो की पिकल से फाइट होते हुए कि किस तरह से रेच्चुकायो पिकल से फाइट करेगा क्या पिकल रेच्चुकायो को जिंदा ही खा जाएगा या फिर रेच्चुकायो अपने मार्सलार्ट के दम पर पिकल का खाना बनने से बच पाएगा खेर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और मूड बन जाए तो चैनल को सब्सक्राइब तो करी देना सो बागी हनमा पिकल आर्क का पार्ट थरी शुरू होता है हम पहुंसते हैं अंडरग्राउंड फाइटिंग अरीना में जहां पिकल अरीना के सेंटर में केरलेसली सो रहा होता है जिसवर टुकुगावा कहते हैं, जिस तरह से पिकल सो रहा है, ऐसा लगता है, उसे किसी भी चीच से डर नहीं लगता, वैसे भी इस दुनिया में जातर जानवर किसी सेल्टर या गोसले में रहते हैं, लेकिन उसे देख लो, उसे कोई भी फर्क नहीं पड़ता, जैसी कि का राजा हो क्या पिकल डैनसौर्स के जमाने भी इसी तरह से सोता होगा सोचने वाली बात है जिसपर डॉक्टर पाइन चिलाते हो कहते हैं मिश्टर टूकुगावा अगर आप लोग पिकल के बार में इतना ही जानते हैं तो अब कैसे किसी इनसान को पिकल से लड़ा सकते हैं तुम जानते हो ना इसका रिजल्ट क्या होगा जिसपर केप्टन स्ट्रेडम कहते हैं Well, Mr. Prime, हम लोग जानते हैं इस लड़ाई में क्या हो सकता है भगवान की खतरनाक इस दुन्या में अर्थने पिकल को नेचुरल ताकत दी है और उसी भगवान के 4000 सालों ने रेच्चु कायो को उसकी बहतरीन चैनीज मार्सलार्ट से दी है एक बार सोच की देखो आगे क्या होगा अगर वो दोनों लड़ते हैं जिसपर अलबर्ट पाइन गुसा करते होगे फिर से कहते हैं आगे कुछ भी नहीं होगा रेच्चु मारा जाएगा जिसपर यहां टुकुगावा कहते हैं मार्सलार्ट एंड ग्रैपलिंग की हिस्ट्री में हिूमन्स को क्या मिला है क्या वो एक आदिमानप से हारने की तयारी कर रहे थे जिसपर डॉक्टर अलबर्ट पाइन समझाते को कहते हैं मिस्टर टुकुगावा इस्ट्राइडम आप लोग समझ नहीं रहे तुम अभी तक नहीं समझे पिकल की ताकत क्या है क्रैपलिंग टेक्निक्स को हम लोग जिन अपोनेंट के अगेंस्ट यूस करते हैं उनकी स्ट्रेंथ एक जेवरा या फिर सेर की जितनी होती है कर यहाँ पार डॉक्टर पाइन आगे भी अपनी बाते बताई रहे होते हैं उसी वक्त पिकल अपनी नीन से उठकर बैठ जाता है जिसे दिखते ही टुकुवावा डॉक्टर पाइन को सांतत रहने के लिए कह देते हैं जिस पर डॉक्टर पाइन अपने मन में सोचते हुए कहते हैं आगर ये लोग मुझे सांत रहने के लिए कैसे कह सकते हैं आज के जमाने के इंसानों या फिर जानवरों से कहीं जादा है। उसकी बोडी की ताका डैनसौर्स को हंट करने और उन्हें खाने के लिए बनी है। और आप लोग उसका मैच एक मार्सल आर्टिस्ट से नहीं कर सकते। मिश्टर टूकुगावा क्या मैंने पिकल को जगा दिया। जिसपर टूकुगावा कहते हैं नहीं मिश्टर पाइन ऐसा नहीं है। आप बाते जुरू कर रहे थे लेकिन वो आपकी बातों से नहीं जागा। उसके जागने की बज़ए कुछ और ही है। कर इसके बाद हम देखते हैं रेच्चु कायो अरिना की और बढ़ रहा होता है। और यहाँ पर रेच्चु के आने को पिकल सैंस करके खड़ा हो जाता है। जिसपर डूक्टर पाइन हैरानों तो कहते हैं पिकल अभी अभी खड़ा हो गया। पिछली बार तो वो एक सीर आने पर भी नहीं इला था। सिर्फ पिकल ने साइविरियन टैगर के आने पर रियक्ट किया था। जिसपर टुकुगाव कहते हैं त्स राइट मिस्टर पाइन हमें चैनीज मार्सल आर्ट्स की पावर को कम नहीं समझना चाहिए। कर यहां पर होता ही है रेट्सु का योग ऊटते हुए पिकल के सामने आ जाता है। जिसकी बज़े से पिकल डरते हुए अपने हंटिंग मोड में आ जाता है। जिसे देखकर रेट्सु कहता है पिकल तुम एक फाइटिंग स्टेंज का यूज कर रही हो। मेरे लिए ये मुवेंट काफी कीमती है और मैं तुमारे साथ अपनी पुरी ताकत से लड़ना चाहता हूँ। कर यहां टुकुगावा के हिसाब से पिकल एक डिफेंस स्टेंस में होता है और रेट्सु पिकल की पर्सनल टेरिक्टरी में गुशने की कोशिस कर रहा है। जिसे देखकर यहां सभी जाना चाहते हैं कि पिकल अब रेट्सु के साथ आगे क्या करेगा। फाइट्मम देखते हैं पिकल गुराते हुए रेट्सु पर एक जवर्चस पंजे से अटेक करता है। जिसकी बज़े से रेट्सु घिसाडते हुए तेजी से अरीना की वांटरी से टकरा जाता है। लेकिन रेट्सु इसके बाद अपने पैरो पर खड़ा होते हुए कहता है। ओ, यस, सच में मैं तुम्हारी ताकत समझ चुका हूँ। मैं सिर्फ ताकत के दम पर तुमसे नहीं जीत सकता। मुझे अपने ट्रिक्स भी तुम पर यूज़ करनी होंगी। इसके बाद रेट्सु कायो पिकल की ओर धीरे-धीरे आगे बढ़ने लगता है। और पिकल भी रेट्सु के ऊपर गुराने लगता है। और तभी रेट्सु अपने 360 किक से पिकल के फेस पर एक जवरदस्ट अटेक करने के बाद उसकी आँखों में अपनी चूटिया से हमला कर देता है। जिसकी बज़े से पिकल की आँखे बंद तो हो जाती हैं। और इसी बीच यहाँ पर रेट्सु रुकता ही नहीं। वो अपनी जवरदस्ट किक से पिकल के फेस पर एक से एक अटेक करने लगता है। कर यहाँ पर पिकल को रेट्सु को इन अटेक से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा होता। मगर पिकल की आँखों में चूटिया लगने की बज़े से उसकी आँखों में से काफी तेज आँशु निकलने लगते हैं। जिस पर रेट्सु कहता है जिस तरह से पिकल जमीन पर गिरा और मेरी फुल स्पीट की एक किक उसे पड़ी अगर यही किक कोई आम इनसान को पड़ी होती तो वो असानी से मारा जाता। मगर पिकल तुम काफी अलग हो। और इसके बाद होता यह है पिकल रेट्सु को पकड़ने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाने लगता है। मगर रेट्सु पकल के हाथ को डिफलेक्ट करते हुए वो अपनी एक खतरनाक अपरकट कीक से पकल के फेस पर अटेक करता है। फिर उसके बाद उसकी चिन पर एक हाथ से अटेक करता है और फिर उचलते हुए रेट्सु कायो पिकल की चिन पर अपनी किक से लगातार अटेक करने लगता है जिसके बाद हमें ऐसा लगता है कि रेट्सु कायो के इन अटेक की बज़े से पिकल भेहोस हो चुका है मगर इसके बावजूद रेट्सु कायो अपनी जवरदस्थ कीक और पाम अटेक से उसकी चिन पर अटेक करता रहता है यहां हम देखते हैं रेट्सु पिकल से डूर हटते हो यह सूंसते हो कहता है मैंने पिकल के जौपर लगातार 6 अटेक किये मुझे लगता है पिकल का दिमाग अब तक पूरी तरह से हेल चुका होगा मुझे काफी खुसी हुई कि इस रियर मुवमेंट पर मैं यहां हूँ साथ मुझे इसी मुवमेंट पर उस पर और भी हमले करने चाहिए खरी कहते ही रेट्सू कुछ और अटेक्स करने के लिए पिकल की और तीजी से बढ़ता है मगर यहां पर होता ही है पिकल रेट्सू के मुँपर हाथ रखते हुए उसे पीछे की और मोर देता है जिसकी वज़े से रेट्सू कायो बेहुसी की हालात में आ जाता है जिसकी बाद पिकल रेट्सू की चाती को पकड़ते हुए उसके कंदे को ट्रैप्स को ही खाने लगता है मतलब यहां पिकल रेट्सू कायो को खाने की तरह खाने लगता है इस बीच पिकल रेट्सू के कंदे को बाइट करने के लिए पिकल आगे बढ़ता है उस बीच रेट्सू खुद को बचाने की खूब कोशिस करता है लेकिन पिकल उसके कंदे के दूसरे बाइट को भी काट के खाने लगता है और रेट्सू अपनी कोनी से पिकल के मुह पर अटेक करते हुए अपने को दूर हटाने में काम्याब हो जाता है यहाँ पिकल आँक में आसूलिये रेट्सू के मांच को चवा रहा होता है वहीं खून में लत्पत रेट्सू कायो कहता है हाँ मेरे अटेक्स काम नहीं कर रहे और वो मुझे जिन्दा ही खा रहा है इसके बाद होता ही है रेट्सु कायो को काफी ज़दा यहाँ पर गुस्सा आने लगता है जिसके जैसे गुस्से में रेट्सु उड़ते हुँ अपने किक से पिकल पर हमला करता है मगर पिकल अपने एक ही थपड़ से रेट्सु को जमीन में चिपका देता है जहां रेट्सु उपर उड़ते हुए सुनस्ते हुँ कहता है मैंने जितनी भी टेक्निक्स और स्किल्स को पूरे दर्द के साथ मास्टर किया था जिनकी हिस्ट्री पूरे 4000 साल पुरानी है वो आज इस आदिमानप के सामने काम नहीं आ रही मगर दिखा जाए भले ही मेरी स्किल्स और टेक्निक्स किसी काम में नहीं आ रही लेकिन मैं काफी जदा खुस हूँ कि मुझे ये सब सीखने में 4000 साल नहीं लगे चैनीज मार्सलार्ट अब किसी काम की नहीं रही अब मैं इसे यूस नहीं करूँगा इस नाम का होनर और अपोर्चिनिटी मुझे मेरे मास्टर से मिली थी लेकिन अब मेरे माता पिता के द्वारा दिये गए नाम से लेक्स या सीलोंग जरूर मेरे रेच्सु कायो के नाम को प्रोटेक्ट करेगा ठर यहां पर होता ही है रेच्सु का अपनी मार्सलार्ट से पूरी तरह से भरोसा ओड़ गया होता है इसलिए रेच्सु एक अलग स्टेंस में आने के बाद अपने हाथ को एक चक्की की तरह घुमात हुए रेच्सु पिकल पर अटेक कर देता है रेच्सु कायो के इन पंच को कहते हैं दि विंड मिल पंच स्टेटेजी, प्लैनिंग, टैक्टिक, एफिसेंसी उसने इन सभी का त्याग कर दिया है वो सिर्फ अपने हाथों की सुरक्षा से आगे बढ़ रहा है हम देखते हैं रेच्सु कायो के सभी पंचेस लगतार पिकल को पढ़ रहे होते हैं और रेच्सु कायो के ये सभी पंचेस काफी ज़्यादा हाड होते हैं लेकिन पिकल के लिए ये पंचे काफी ज़्यादा कमजोर होते हैं इसलिए पिकल यहाँ पर खुद को डिफेंड करने के लिए कुछ भी नहीं करता मगर जैसे ही पिकल अपने एक जवरदस्थ हैमर पंच से रेच्सू पर अटेक करता है उसी टाइम होता ही है रेच्सू का है और रेच्समय तरीके से अपने किक से पिकल के इस अटेक को ब्लॉक कर देता है जिसे देखका टुकुगावा और सभी हैरान तो होते ही हैं मगर रेच्सू भी हैरान होता है क्या अगर यह क्या था मैंने तो decide किया था मैं अपने किसी भी technique और martial art को use नहीं करूंगा मैं अपने skills को भूल जाऊंगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ fight में हम देखते हैं पिकल और भी खतरनाक attacks रेच्चू पर कर रहा होता है लेकिन रेच्चू उन सभी attacks को automatically block करने लगता है जिसके बाद रेच्चू उचलतोए पिकल के face पर एक जवरदस्ट attack करने में भी काम्याब हो जाता है जिसे देखकर दर्सकों की आँके खुली की खुली ही रह जाती है जहां रेच्चू भी कहता है आगर ये कैसे हो रहा है क्या मेरे नाम लेक्षियो सीलोंग ने रेच्चू कायो को बचा लिया आगर ये क्या है मुझे काफी हलका फील हो रहा है क्या मेरे पीछे कोई है सायद क्या रेच्चू के पीछे हम रेच्चू कायो की warrior spirit को देखते हैं जो की रेच्चू कायो से कहती है रेच्चू इतना परिशान क्यों हो अपना होस खोना बंद करो रेच्चू क्या तुम मुझे नहीं जानते रेच्चू मैं ही तुम हूँ मैं वही रेच्चू हूँ जो तुम बनने की कोशिस कर रहे थे जो तुम बनना चाहते थे मैं ही तुम हूँ तुरू रेच्चू जिसपर रेच्चू कहता है मेरी spirit आकरी बात कैसे कर सकती है क्या ये मेरी complete form है जिसपर spirit रेच्चू रेच्चू से कहता है ये काफी अजीब है जिस windmill punch यूज करके तुमने जिस skill, technique, knowledge को protect करने की कोसिस की जिस knowledge को तुमने अपनी पुरी life protect किया इसी बज रेच्चू मेरे पास आओ तुम मेरे ही पाठ हो मुझ पर भरोसा करो 4000 साल का बोज अपने ऊपर मड़ डालो परेशान होना बंद करो अपने सरीर पर और अपने skills पर बने रहो अगर तुम अपनी martial arts को अपने में रहने से रोकोगे तो ये 4000 साल का बोज तुम पर से कभी भी नहीं उतरेगा तो इसके बाद होता ही है रेच्चू अपनी martial arts पर पूरी तरह से भरोसा करी रहा होता है और उसी बीच पिकल रेच्चू को खाने के लिए आगे बढ़ने लगता है मगर रेच्चू कायो का एक attack पिकल की throat पर पढ़ते ही वो पीछे हो जाता है जिसके पिक पिकल अपने फास्ट पंजे से रेच्चू पर जब attack करता है लेकिन रेच्चू अपनी martial arts पर भरोसा करने के बाद वो सबसे पहले पिकल के main part पर हमला करता है जिससे पिकल को यहां काफी दर्द हो रहा होता है और इसके बाद रेच्चू कायो की जवर्दस तीन kicks पिकल के face पर connect हो जाती है जिसकी वज़े से पिकल जब नीचे मुझ के बल गिर रहा होता है उसी वक्त रेच्चू अपने घुटने से मुझ के मुझ को टकरा देता है जिसकी विज़े से होता ही है पिकल भीहो सो कर जमीन पर गिर जाता है अरीना में बैठ यह टूकू आवा का दिमाग पूरी तरह से डेमेज हो चुका होगा जिस पर डॉक्टर अलवर्ट पायन गंबीरता से टुकुकावा से कहते हैं मिस्टर टुकुकावा सर मुझे लगता है ये बिल्कुल भी सच नहीं है बले ही रेच्सु ने पिकल के सामने इतनी देर तक सर्वाइब किया हो ज तो जब हमें पिकल की बोडी मिली थी और हम उस पर स्टडी कर रहे थे तब हमें पता चला कि पिकल का पूरा सरीर इंसानों से काफी ज़्यादा मैच करता है उसका मस्कुलर सिस्टम, इंटरनल ओर्गन और स्केलेटन सिस्टम सब इंसानों की तरह ही फंक्शन करते हैं मगर सबसे अलग बात क्या है पिकल के सरीर में एक चीज सबसे ज़्यादा अलग थी उसकी खोपड़ी से जुड़ी हुई उसकी रीड की हड़ी जो की नॉर्मल से काफी ज़्यादा मोटी और ठिक थी पिकल की रीड की हड़ी का मुकावला हम आज के इंसानों से नहीं कर सकते जुक कर अपने पैर उपर चलता रहा होगा इसी बज़े से इंसानों पर यूज की जाने वाली 4000 साल से डैबल अप टेक्निक्स जो इंसानों पास यूज की जाती हैं वही टेक्निक पिकल के सामने फीकी पड़ जाती हैं कर फाइट में हम दिखते हैं कि अचानक से पिकल अब ये कौन सा स्टैंस है आगे की और जुक कर हमला करना इसी तरह का स्टैंस रेनर से स्पीड पाने के लिए करते हैं सुमो रैसलर भी कुछ इसी तरह का स्टैंस स्ट्राइक करने के लिए करते हैं मगर पिकल का ये स्टैंस सभी से काफी ज़दा अलग है ये तो उन सभी स और भी जुका हुआ है इसकी जुकावट को तो हम एक जंगली सेर से कंपेर कर सकते हैं ये स्टेंस एक जंगली जानवर का है जोकी सिर्फ अटेक करने के लिए बना है इस अटेक में वो ना तो पीछे हट सकता है ना वो इधर-उधर बोड सकता है बहले ही ये स्टेंस कितना ही खतरना क्यों ना हो मुझे इसका सामना करना ही होगा मैं बच के नहीं जा सकता जिसके बाद मैं अपने करसिंग फिस्ट मीड लेवल अटेक को यूज करूंगा जो कि चैनिज मार्सलाट का सिंबल है मैं अपने पूरी ताकत से अपन जानवर वाले स्टैंस में अटेक करने के लिए रेडी होता है इस जवरदस्ट मु़्मेंट पर पिकल की बोडि में एक स्पार्क होता है और भी अपने पूरी ताकत के साथ रेच्द्स की और स्ट्राइक कर देता है पिकल ने इसी तरह से ट्रायनोसौरस को अपने जवाने करता था हम यहाँ पर देखते हैं कि पिकल के इस अटेक में रेट्सू को पिकल अच्छे से दिखाए भी नहीं दे रहा होता मगर रेट्सू कायो इस बीच अपने अन्यूजियल पंच से पिकल पर अटेक कर देता है जिसकी विज़ा से हमें लगता है कि यहाँ पर पिकल को काफी तीजी से टकराता है और वहीं रहसु का यो भियोस हो जाता है और इसी परकार एंसेंट अटैक के सामने एक मौडन अटैक यूसलेस हो जाता है सो इसके बाद हम देखते हैं कि पिकल की आँख पर रहसु के उस पंच से काफी असर हुआ होता है जिसकी बज़य से उसकी आँख से पानी भी निकलने लग गया होता है और इसकी बाद होता ही है पिकल काफी टाइम से भूका था इसलिए पिकल रहसु की और जाने लगता है ज रेच्चू को एक पैर को तोड़ कर वहीं पर खाने लगता है। साथ में ही पिकल रेच्चू के लिए काफी ज़दा सैड भी होता है। जिसके बाद होता ही है। डॉक्टर अलवर्ट पायंड पिकल को एक इंजक्शन की मदद से यहां पर बिहोस कर देते हैं। जिसकी बज़ए से पिकल के द्वारा रेच्चू को पुरा खाया जाने से बचाया जा सकता है। और यहीं पर बागी हानमा पिकल आर्क का पार्ट टू एंड हो जाता है। और अब इसके अगले पार्ट ने हम पिकल के फाइट काच्चू में औरोची से होते हुए देखेंगे। जो कि काफी ज़दा एक्साइटिंग होगी। जिस फाइट को मैं एनिमे से हट कर डिटेल में एक्स्प्लेइन और नरेट करने वाला हूँ। हम मिलते हैं बागी हमाँ पिकल आर के पार्ट फोर में। टाटा वाबाई टिक क्यार।